नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तोषांशु पांडे। हम लोग क्या कर रहे हैं, कक्षा 12वीं के भौतिकी विषय के लिए CGBOARD EXAM सीरीज में खड़े हुए हैं। मैं आप लोगों को पूरी परीक्षा की तैयारी करवा रहा हूं। ये प्लेटफॉर्म हमें कहां से मिला? अभीप्सा से। अभीप्सा का एग्जाम सीरीज मिशन 2023 चल रहा है और यहां पर हम अध्याय 1 से लेके अध्याय आखिरी तक पूरा का पूरा सिलेबस आपके साथ डिस्कस करेंगे। हम आपको सारी चीजें सिखाएंगे ताकि आप अपने एग्जाम में बहुत बेहतर कर सकें। लेकिन अगर आप YouTube में यहाँ पर ये वीडियो देख रहे हैं तो पहले इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लें हमारे साथ में जुड़े रहने के लिए और बाकी लोगों को जोड़ने के लिए उनके साथ में हमारा लिंक भी शेयर कर दें। लेकिन आपको और भी बेहतर एक्सपीरियंस होगा अगर आप हमारे एप्लीकेशन में आते हैं। और ये एप्लीकेशन मिलेगा कहाँ भाई? गूगल प्ले स्टोर में हमारा एक सर्टिफाइड एप्लीकेशन है। ये बिल्कुल पूरी तरीके से जांचा परखा और सही सलामत तरीके से बनाया हुआ एप्लीकेशन है, जिससे आपको और भी ज्यादा अच्छा एक्सपीरियंस होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आज हमारी चर्चा का विषय क्या है? हम लोगों ने गतिमान आवेश और चुंबकत्व के बारे में पढ़ा, हम लोगों ने लॉरेंज बल के बारे में बात की, हम लोगों ने एक गतिमान सॉरी एक गतिमान आवेश जब चुंबकीय क्षेत्र में घुसता है तो किस प्रकार से वह वृत्ताकार गति करता है, हम लोगों ने उसके बारे में बात की। हम लोगों ने यहाँ पर अभिकेंद्रीय और अपकेंद्रीय बल, मतलब यहाँ पर जो है ये सारी बातें कर ली। फिर हम लोगों ने देखा कि यदि हमारा आवेश जो है आ, मतलब कोई कोण बना रहा हो तो उस, वो किस तरीके से हेलिकल मोशन करता है। ठीक है, आज हमारे छत्तीसगढ़ में पूछे गए पूर्व प्रश्न के बारे में चर्चा है। हम लोगों ने देखा कि साइक्लोट्रॉन होता है और साइक्लोट्रॉन के बारे में एक प्रश्न पूछा गया है जो 2019 में आया था, मतलब बहुत ही लेटेस्ट प्रश्न है। इसके अलावा इसको 2006 में, 2004 में, 6 में और 13 में भी पूछा गया है। ठीक है, तो ये ये जो प्रश्न है हमारे लिए महत्वपूर्ण है और इसमें जो है हमको उत्तर कैसे कैसे देना है हम इसी बारे में चर्चा कर रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जो है थोड़ा सा आ, इस बारे में चर्चा कर लेते हैं कि ये एक समान चुंबकीय क्षेत्र में कोई आवेश घुसता है तो वो क्या होता है। ठीक है, तो हमारे पास में सूत्र क्या है भाई? हमारे पास में F यानी कि बल के लिए जो है आ, सूत्र था, F बल के लिए सूत्र था Q V B sine theta. ठीक है, और हम लोगों ने ये मान लिया है कि ये जो साइन थीटा एंगल है, थीटा यहाँ पर जो है 90 अंश है और इसलिए पूरा का पूरा साइन थीटा साइन 90 अंश मिल करके एक बन जाता है। तो हम लोगों ने F के बारे में जाना कि ये होता है Q V Q V B। ठीक है, और ये बल के बारे में हमको जब एक बार पता चल गया तो हम लोगों ने इसकी तुलना किससे कर ली, हम लोगों ने इसकी तुलना कर ली आ, अभिकेंद्रीय बल से, और ये होता है एम वी का वर्ग बटा आर. इस तुलना के दौरान हम लोगों ने पाया कि हम यहाँ पर से v और v काट सकते हैं, ये v और ये v का वर्ग काट सकते हैं, और इस तरीके से हमको त्रिज्या मिल गई r बराबर एम वी बटा क्यू बी। और यहाँ से जो है हमको पता चलता है कि ये जो त्रिज्या है ये असल में वेग के ऊपर निर्भर करती है, मतलब जितना ज्यादा वेग बढ़ता जाएगा उतनी ज्यादा त्रिज्या बढ़ती जाएगी। इसके अलावा जब हम लोगों को ये समझ में आया कि इसको, इसको एक घूर्णन कंप्लीट करने में कितना समय लगता है, तो हम लोगों ने फिर टाइम पीरियड निकालने के लिए सूत्र लगाया कि भाई वेग बराबर दूरी बटा समय होता है, और यहाँ से समय बराबर दूरी बटा वेग हो सकता है। और यहाँ पर दूरी के लिए हम लोगों ने टू पाई आर वाला सूत्र डाला बटा वी कर लिया, और यहाँ से हमको क्या मिला टू पाई और यहाँ पर एम वी, एम वी बटा क्यू बी, और यहाँ पर ये बटा वाला वी यहाँ पर आ गया। हमसे जो कटता है हम काटते चलते हैं, इसलिए हम लोगों ने ये वी और ये भी काट लिया, और हमको समय मिल गया टू पाई एम बटा क्यू बी। और इसके बाद में हम लोगों ने क्या देखा था कि यदि हम आवृत्ति न्यू के बारे में बात करें जो कि किसके बराबर होता है, एक बटा टी के बराबर होता है, तो यहां पर से हम लिख सकते हैं कि आवृत्ति जो है वो क्यू बी बटा टू पाई एम के बराबर होता है। ये हमारे पास पहले से उपलब्ध जानकारी है। यहां तक हम लोगों ने बातें समझी। अब हम जो है साइक्लोट्रॉन के बारे में अच्छी तरीके से सीख सकते हैं, क्या-क्या हो सकता है साइक्लोट्रॉन के मामले में। चलिए, तो एग्जाम सीरीज है, मिशन 2023 चल रहा है, और हमारे जो, हमारा जो काम है वो ये है कि इस एप्लीकेशन में अगर आप हमारे पास आते हैं तो न सिर्फ ये वाला टॉपिक जो हम अभी पढ़ रहे हैं, बल्कि इस चैप्टर में वो बहुत सारी चीजें जो आपने सोची थी कि हम सिखाएंगे, लेकिन हम लोगों ने एग्जाम से जुड़ी हुई जल्दबाजी के कारण वो यहाँ डिस्कस नहीं किया है, वो आपको हमारे एप्लीकेशन में मिलेगा और वहां से आप पूरे का पूरा 12वीं का कोर्स पढ़ सकते हैं। इसके अलावा 10वीं और 11वीं और 9वीं, मतलब हर एक कक्षा जिसमें आप पढ़, पढ़ते हुए हो सकते हैं, हम ये कवर कर रहे हैं हमारे एप्लीकेशन में। आपको बहुत फायदा होगा, आप जरूर ट्राई करें, गूगल प्ले स्टोर से इसे डाउनलोड करें। अब यहाँ पर जो साइक्लोट्रॉन के कार्य करने के मूल सिद्धांत के बारे में बताइए, पहला तो यही है। उसके बाद में स्पष्ट कीजिए कि इसका उपयोग आवेशित कणों को त्वरित करने में कैसे किया जाता है, ठीक है, और इसका एक महत्वपूर्ण उपयोग भी लिखिए। तो चलिए फिर जो है हम सबसे पहले साइक्लोट्रॉन की संरचना के बारे में बात करेंगे। वैसे यहाँ पर जो है चित्र बना हुआ है साइक्लोट्रॉन की संरचना, लेकिन अगर आपको ये बहुत अच्छे से समझ में नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, और हमको तो वैसे भी जो है अपने एग्जाम के समय में इसका चित्र बनाना है। तो हम लोगों ने एक अर्धगोलाकार जो है धातु की प्लेट ले ली। ये अर्धगोलाकार जो है वो थोड़ा मोटाई लिए हुए है, इसलिए हम इसको इस तरीके से दिखा देते हैं भाई, ठीक है। अब इसी तरीके से हम एक और अर्धगोलाकार जो है प्लेट लेने वाले हैं। तो ये हमारी हो गई दूसरी प्लेट, इसको थोड़ा दूर बना लेते हैं। तो ये हमारी हो गई दूसरी अर्धगोलाकार प्लेट, और ये अर्धगोलाकार प्लेट यहाँ पर ऐसे रखी हुई है, और आपको जो है ये दोनों प्लेटें समझ में आ रही हैं, मोटी मोटी प्लेटें हैं भाई। अब इन दोनों अर्धगोलाकार प्लेटों को हमें इच्छा है कि हम एक एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखें। तो मान लेते हैं कि ये ये जो है पहली पह, पहली मतलब पहली प्लेट और ये दूसरी प्लेट है अर्धगोलाकार। हम लोगों ने क्या किया, इसके नीचे जो है इस प्रकार से व्यवस्था की कि यहाँ पर मान लेते हैं उत्तरी ध्रुव, और इसके ऊपर इस प्रकार से व्यवस्था की कि यहाँ पर मान लेते हैं दक्षिणी ध्रुव दिखाई दे रहा है, और इसके कारण आपको चुंबकीय बल रेखाएं इस तरीके से इन प्लेटों को पार करती हुई नजर आएंगी। वही चुंबकीय बल रेखाएं हम लोगों ने यहाँ बना दी। अब यहाँ पर जो है आपको चुंबकीय बल रेखाएं ऊपर से अंदर जाती हुई दिखाई दे रही हैं, ठीक है। <clears throat> यहाँ पर भी जो है क्योंकि एक बराबर चुंबकीय क्षेत्र है इसलिए जो है आपको चुंबकीय बल रेखाएं इस तरीके से नजर आ रही हैं। अब यहाँ हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पर जो है एक ऐसी व्यवस्था की कि इस जगह पर हम लोगों ने एक इसके केंद्र के पास में एक इलेक्ट्रॉन गन रख दिया, इलेक्ट्रॉन गन रख दिया, या फिर जो है हम लोगों ने कोई ऐसी व्यवस्था की कि हम जिस आवेशित कण को त्वरित करना चाहते हैं, जिस आवेशित कण की गति बढ़ाना चाहते हैं, हम लोगों ने उस आवेशित कण को उत्पन्न करने वाला एक यहाँ पर मशीन रख दिया। अब यहाँ से जो है हम आगे की बात कर रहे हैं। आप अगर इस चित्र को समझ गए होंगे तो आप जल्दी से ये वीडियो लाइक कर दें कि हाँ ये चीज़ें हमको समझ में आ गई, मुझे भी पता चलेगा। अच्छा, आपके कोई कंफ्यूजन हो तो उसको कमेंट सेक्शन में हमसे जरूर शेयर करें। अब यहाँ हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर जो है हम लोगों ने एक ऑक्सीलेटर लगा के रखा है। ऑक्सीलेटर का काम क्या है? ऑक्सीलेटर का काम ये है कि जब यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल रहा होगा तो ये इस वाली प्लेट को, क्योंकि ये धात्विक प्लेट है इसलिए ये इस वाली प्लेट को ऋण आवेश में रख देगी और यहाँ पर धन आवेश नजर आएगा, तो ये इलेक्ट्रॉन तेजी से इस ओर बढ़ेगा। अब हम यहाँ से आगे की बात अगले चित्र में करते हैं। हम लोगों ने देखा कि अर्धवृत्ताकार दो प्लेटों को इस तरीके से एक दूसरे से कुछ दूरी पर रखा गया है और इन अर्धवृत्ताकार प्लेटों को इस तरीके से व्यवस्थित किया गया है कि यहाँ पर केंद्र के करीब हमारे पास में इलेक्ट्रॉन गन बन रखी हुई है। अब सबसे पहली अवस्था देखेंगे, जब यहाँ पर ऋणात्मक आवेश है और ये धन आवेशित है तो हमारा इलेक्ट्रॉन जो है तेजी से त्वरित गति करता हुआ इस प्लेट के पास पहुंचेगा। जैसे ही इस प्लेट के अंदर आएगा, क्योंकि यहाँ पर एक समान चुंबकीय क्षेत्र जो है पूरी तरीके से लागू है, हम लोगों ने एक समान चुंबकीय क्षेत्र यहाँ पर देखा हुआ है, ठीक है। तो एक समान चुंबकीय क्षेत्र के इसके अंदर भी एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, तो क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र लागू है और हम लोगों ने क्या देखा था, हम लोगों ने देखा था, हम लोगों ने देखा था कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में आवेश के साथ में क्या होता है, वह वृत्ताकार मार्ग में गति करने लगता है। तो इसी प्रकार से इस एक समान चुंबकीय क्षेत्र में जब वो वृत्ताकार मार्ग में गति करेगा तो यहाँ पर भी आपको ये जैसे ही चुंबकीय क्षेत्र में घुसेगा, वृत्ताकार मार्ग में गति करते हुए यहाँ तक पहुंच जाएगा। अब जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पहुंचा, हमारे ऑक्सीलेटर ने जो कि यहाँ पर पहले क्या रखा था, यहाँ पर ऋणात्मक आवेश और यहाँ पर धनात्मक आवेश रखा था, उसने तुरंत ही यहाँ पर आवेशों को बदल दिया। अब ये ऋणात्मक आवेश और ये अब धनात्मक आवेश हो गया। ऋणात्मक आवेश से प्रतिकर्षण और धनात्मक आवेश से आकर्षण के कारण अब ये त्वरित गति करेगा और त्वरित गति करने पर इसमें जो है कुछ त्वरण होगा और इसके इसके वेग में वृद्धि हो जाएगी। इस बार वेग में वृद्धि होने के बाद में हमारा आवेश जब जो है दूसरी प्लेट तक पहुंचेगा तो ये ज्यादा गति से गतिशील होगा और इसलिए इसकी त्रिज्या में वृद्धि हो जाएगी और ये बड़ी त्रिज्या के साथ में इस जगह तक पहुंचेगा। जैसे ही ये आवेश यहाँ पहुंचता है, हमारे ऑक्सीलेटर ने फिर से यहाँ पर ऋणात्मक आवेश और इधर धनात्मक आवेश रख दिया, तो इस बार भी त्वरित गति होगी और ये तेजी से दूसरी प्लेट की ओर आकर्षित हो जाएगा। अब फिर से जो है जैसे ही ये दूसरी प्लेट में पहुंचता है वैसे ही यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर फिर से गति में वृद्धि हुई है इसलिए ये ज्यादा त्रिज्या वाले वृत्ताकार मार्ग में गति करते हुए यहाँ तक पहुंचेगा और जैसे ही ये यहाँ पहुंचता है तब हम क्या करेंगे, फिर से ऑक्सीलेटर से बोल के यहाँ पर पोलैरिटी यानी कि <coughs> पोलैरिटी यानी कि इसकी जो है इसमें जो है आवेशों का जो है मान बदल देंगे। ये फिर से जो है क्या हो जाएगा, ऋणात्मक और ये धनात्मक हो जाएगा और जैसे ही धनात्मक आवेश होगा फिर से त्वरण होगा और ये प्रक्रिया बार बार दोहराई जाएगी। हम यहाँ देख रहे हैं कि हर बार ये जो बीच का गैप है यहाँ पर जो है क्या होता है, त्वरित गति होती है। किस लिए होती है, क्योंकि यहाँ पर हमारे ऑक्सीलेटर ने यहाँ पर के आवेशों को बदल दिया है। कभी ये प्लेट धनात्मक हो जाती है, कभी ये प्लेट धनात्मक होती है और इसके कारण बीच में त्वरित गति होती है, ए का त्वरण होता है। अगर आप ये निकालना चाहें कि ए का त्वरण कितना होगा तो यदि यहाँ पर वोल्टता बदल दी जाए तो V का मान होता है V बराबर E बटा न E गुणा L, और इस तरीके से जो है हम देख सकते हैं कि E का मान हो जाएगा V बटा L। यहाँ पर दोनों के बीच में जितना भी विभवांतर होगा और जितनी दूरी होगी उतना ज़्यादा यहाँ पर क्या होगा, त्वरण होगा। और इस त्वरण के कारण जो है वेग में किस प्रकार से परिवर्तन होगा, V बराबर U धन A T।
या हम बोल सकते हैं कि v का वर्ग बराबर u का वर्ग धन दो ए एस, दो ए एस, और यहाँ हो जाएगा v का वर्ग बराबर u का वर्ग धन दो ए का मान क्या होगा, a का मान होगा फोर्स बटा द्रव्यमान, और यहाँ पर हो जाएगा क्यू ई बटा एम। तो इस प्रकार से जो है यहाँ पर a का मान हो जाएगा क्यू ई बटा एम, और यहाँ से जो है ये जो बीच की दूरी है एस, या बीच की दूरी हम लोगों ने ले लिया एल, तो इतना जो है और इतना जो है द्रव्य मतलब कुछ कुल मिला के त्वरण हो सकता है, वेग में परिवर्तन हो रहा है। इस परिवर्तन के कारण अब बताइए कि आ, किसी भी आवेश जो कि जो है वी वेग से जो है आगे बढ़ रहा है उसमें कुल मिला के गतिज ऊर्जा कितनी होती है। तो हम जानते हैं कि गतिज ऊर्जा <coughs> काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा बराबर हाफ एम वी का वर्ग, और इस प्रकार से जब भी जो है ये आवेश इस खाली वाली जगह को पार करता है उसमें बार इसकी गतिज ऊर्जा में वृद्धि होती जाती है। एक टाइम ऐसा आएगा कि यह आवेश बहुत सारे चक्कर काटने के बाद में इस बिंदु पर पहुंचेगा जहां पर वेलोसिटी सेलेक्टर लगा हुआ होता है, मतलब किसी विशेष आवेश, मतलब किसी विशेष गति से गतिशील आवेश को ही ये अपने मन, अपने में से बाहर जाने देता है, और इस प्रकार से ये आवेश क्या होता है, अब आवेश जो है साइक्लोट्रॉन से बाहर निकल जाता है। यहां तक हम लोगों ने इसकी कार्यविधि समझी। अब हमको क्या बात करना है, साइक्लोट्रॉन किस प्रकार से कार्य करता है। यह चुंबकीय क्षेत्र में गतिशील आवेश के वृत्ताकार मार्ग में गति करने की गुण को उपयोग करता है और दो दो प्लेटों के बीच में विभवांतर को लगातार बदल कर उसमें एक त्वरित गति उत्पन्न करता है, जिसके कारण वेग और वेग के कारण गतिज ऊर्जा में वृद्धि होती है। ठीक है, इसके बाद में स्पष्ट कीजिए कि इसका उपयोग आवेशित कणों को त्वरित करने में कैसे किया जाता है। तो अभी मैंने आपको बताया कि आवेशित कणों को किस तरीके से त्वरित किया जा रहा है। अब इसका एक महत्वपूर्ण उपयोग लिखिए। तो इसका महत्वपूर्ण उपयोग कहाँ, आपने आ, लार्ज लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर यानी कि लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर जो है यहाँ पर जो है हम नाभिकीय अध्ययन करते हैं, यहाँ पर इसका बहुत महत्वपूर्ण उपयोग है। ठीक है, तो जिस ऊर्जा के इलेक्ट्रॉन या जिस ऊर्जा के प्रोटॉन हमें आवश्यक होते हैं, हम इसका उपयोग करके उस ऊर्जा से गतिशील प्रोटॉन या इलेक्ट्रॉन प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे इसी प्रश्न का जो दूसरा उत्तर है, मतलब दूसरा <coughs> दूसरा हिस्सा है वो क्या है, एक साइक्लोट्रॉन दोलित्र की आवृत्ति 10 मेगाहर्ट्ज है। चलिए नया पृष्ठ लेते हैं। हम लोगों को क्या पता है, आवृत्ति यानी कि न्यू, और ये है 10 मेगा, मेगा बड़ा होता है भैया, तो 10 मेगा हर्ट्ज। अब 10 मेगा हर्ट्ज में मेगा जो है ये, ये एसआई यूनिट नहीं है, इसलिए हम इसको लिखेंगे 10 की घात 6 हर्ट्ज। अगली बात क्या है, इसका जो है फिर और क्या बोल रहा है, प्रोटॉन को त्वरित करने के लिए आवश्यक चुंबकीय क्षेत्र कितना होगा, मतलब हमको B निकालना है, B का मान क्या है ये निकालना है। और इसके बाद में हमको और क्या क्या जानकारी है, मास ऑफ प्रोटॉन, और ये होता है six point six seven into ten to the power minus twenty seven, minus twenty seven, one point six seven, sorry यहाँ पर आ जाएगा one point six seven into ten to the power minus twenty seven kilogram, ठीक है। और आवेश कितना होता है प्रोटॉन में, तो ये इलेक्ट्रॉन के बराबर मतलब एक दशमलव छह गुणा दस की घात ऋण उन्नीस कूलम होता है। अब हमारे पास में जो सूत्र है वो क्या है भाई, हम लोगों ने सबसे पहले क्या चर्चा की कि हमारे पास में आवृत्ति के लिए सूत्र क्या है, क्यू बी बटा टू पाई एम। तो क्यू बी बटा टू पाई एम जो है यहाँ पर हमको आवृत्ति मिल रही है, तो ये जो है जानकारी हम लिख लेते हैं भाई। यहाँ पर आ जाएगा क्यू बी बटा टू पाई एम। अब हमको जानकारी किस बारे में चाहिए, हमको क्या नहीं पता है, हमको बी नहीं पता है, यही तो निकालना है। तो इसको एक जगह रखेंगे, बाकी उधर भेज देंगे, और यहां से हो जाएगा बी बराबर, देखिए आप ये दोनों का गुणा होगा तो ये हो जाएगा टू पाई एम और आवृत्ति न्यू बटा क्यू। यहाँ पर जो है अब हम मान डाल सकते हैं, तो ये हो जाएगा दो गुणा तीन दशमलव एक चार, तीन दशमलव एक चार गुणा मास द्रव्यमान कितना है एक दशमलव छह सात गुणा दस की घात ऋण सत्ताईस और गुणा आवृत्ति कितनी है दस की घात छह हर्ट्ज, तो दस की घात छह और पूरे का बटा आवेश कितना है एक दशमलव छह गुणा दस की घात ऋण उन्नीस। अगर आप जो है थोड़ा सा बुद्धिमान तरीके से उपयोग करें अपना तो अपना दिमाग, तो आप क्या सोचेंगे कि ये एक दशमलव छह है और ये एक दशमलव छह सात है। अगर ये एक दशमलव छह ही होता तो इसको कटाने से बिल्कुल एक मिलता, बिल्कुल बात सही है, लेकिन ये थोड़ी सी बड़ी संख्या है, इसलिए हमको एक दशमलव छह सात बटा एक दशमलव छह करने से एक दशमलव शून्य एक, एक दशमलव शून्य पांच, एक से थोड़ी सी बड़ी संख्या मिल सकती है। हम लोगों ने मान लिया कि एक दशमलव छह है अभी, क्योंकि हमको कैलकुलेटर हमारे पास में नहीं है, तो एक दशमलव छह और एक दशमलव छह यहाँ कट जाएगा। दो गुणा तीन दशमलव एक आठ मतलब होता है छह दशमलव दो आठ, दो दशमलव तीन दशमलव एक, हाँ। अब यहाँ पर देखिए हम जो है और आगे क्या देख रहे हैं, यहाँ देखो कि यहाँ है दस की घात ऋण सत्ताईस, दस की घात ऋण सत्ताईस, फिर है गुणा दस की घात छह और गुणा, देखिए यहाँ दस की घात ऋण उन्नीस है तो ये ऊपर चले जाएगा तो दस की घात उन्नीस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर हम लोगों ने क्या उपयोग किया, एक बटा एक बटा ए की घात एम बराबर ए की घात ऋण एम, और यहाँ से जो है ये ऊपर आ गया। और कौन से सूत्र का उपयोग कर सकते हैं हम लोग? हम लोग कर सकते हैं ए की घात एम गुणा ए की घात एन बराबर ए की घात एम धन एन, और इस तरीके से यहाँ पर क्या हो जाएगा, छह दशमलव दो आठ गुणा दस की घात दस की घात ऋण सत्ताईस धन छह ऋण उन, धन उन्नीस। और अगर हम ये देखेंगे तो हमको मिलता है छह दशमलव दो आठ गुणा दस की घात ऋण दो। तो यहाँ पर जो है हमको उत्तर क्या मिल रहा है, हमको उत्तर मिल रहा है छह दशमलव दो आठ गुणा दस की घात ऋण दो, मतलब ये हो जाएगा छह दशमलव दो आठ गुण बटा सौ, और बटा सौ करने के लिए दशमलव दो अंक उधर खिसकता है तो ये हो जाएगा शून्य दशमलव शून्य छह दो आठ। लेकिन हम लोगों को पता है कि हम लोगों ने यहाँ पर गलती की है, तो इसका मतलब ये है कि ये उत्तर भी शून्य दशमलव शून्य छह दो आठ आने की बजाय छह शून्य दशमलव शून्य छह दो के छह से बड़ा होगा। तो इसका असल में उत्तर अगर आप कैलकुलेटर से निकालें तो यह शून्य दशमलव शून्य छह पाँच के आसपास आता है। लेकिन अगर आप यहाँ तक भी उत्तर लिखते हैं और यहाँ पर चिन्ह लगाते हैं लगभग वाला, अप्रॉक्सीमेशन वाला, तब भी आपका उत्तर सही जाता है। तो इस तरीके से हम लोगों ने हमारे प्रश्न में जो पांच अंक पाने थे, ये दोनों मिला के एक साथ पांच अंक में पूछे गए थे। तो यहाँ पर जो है हम पांच अंक का अपना काम कर चुके हैं। यहाँ पर दो अंक ये नीचे मिलते हैं और हमको तीन अंक ऊपर से चाहिए थे। ये सूत्रों की बात करना ये हमारे लिए आवश्यक है, क्योंकि ये सारे सूत्र जो है आपसे उम्मीद की जाती है कि आपको पता हो, और इसीलिए जो है वो आंकिक प्रश्न आपके लिए आसान बन गया। तो इसी तरीके के और भी जो है प्रश्न हैं जिनके बारे में हमको चर्चा करना है। ये इकलौता प्रश्न नहीं है इस, इस अध्याय से, तो आगे भी हम बातें करते रहेंगे। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। और ये देखिए सारे सूत्र आपको दिए हुए हैं, यहाँ पर एक और सूत्र रह गया, वो है गतिज ऊर्जा का। ठीक है, तो मिलेंगे हम अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।